स्टार्ट सवापती महोदे राष्टपती जी के अभी भासन पर जो धन्यवाद का प्रश्ताब सदन के सामने प्रश्तुत है उसका समर्थन करने के लिए मैं खड़ा हुआ हूँ राष्टपती जी का जो अभी भासन है उसमें देश के लिए नई दिसा का निर्देश देने की कोसिस की गई है राष्टपती का अभी भासन देश को नई दिसा देने की दिसा में बहुत ही उचत कदम है पहला है समाज का अत्यंत गरीव बर्ग जिसे हरीजन और आदिवासी कहते हैं उसकी आर्थिक दसा सुधारने के लिए पूरी कोसिस की गई है दूसरा है महंगाई रोकने के लिए टोस कदम का उठाना और तीसरा है जन्ता पार्टी की पैदा की गई इस्तियों को पूर्ण रूप से समाप्त कर सांती इस्थापित करना चौता है आर्थिक इस्तिती को मजबूत करना पांचवा है किसानों की हालत सुधारने के लिए योजना बनाना और छटा है नहरू जी की विदेश नीती का अनूसरण इन छे भागों में राष्टपती के अभीबासण को बांट देंगे तो देखेंगे की इससे अच्छा दिसा निर्देश और दिया ही नहीं जा सकता था पेरगरप चिन मैं पहली बात की और आपका ध्यान आकर सित करना चाहता हूं आज समाज का गरीब बर्ग जिसे हरीजन और आदिवासी कहते हैं उसकी आर्थिक इस्तिती काफी गिरी हुई है आज आप उस गाउं में जाएं जहां हरीजन और आदिवासी रहते हैं तो उसकी आर्थिक दसा और उनका रहन सहन देखकर आप यह महसूस करेंगे कि यह तो आदमी के रहने के घर नहीं है बलकि पसू के रहने का घर है हमारे पिर्धान मंत्री जी के कुसल नेत्रत्व में भी सूत्री कारेकरम जो चला उस के अंदर हम यह दावा तो नहीं करते की हमारी सारी की सारी समस्या हल हो गई लेकिन उससे हमारे हरीजन और आदिवासी लोगों के अंदर यह भाबना पैदा हुई की आज की सरकार ही एक सरकार है जो उनकी दसा में सुधार ला सकती है और उनकी आर्थिक हालत में ला सकती है मैं इस सम्मन्न में कुछ सुजाब भी आपके सामने रखना चाहता हूँ आप जानते हैं कि भी सूत्री कारक्रम के अंतरगत हरीजन और आदिवासी को कुछ जमीन दी गई थी परंतु लोकदल तथा अन्य सरकार के जमाने में उनकी बह जमीन जो उनसे छीन ली जाए मैं सरकार से यह कहना चाहता हूँ कि हरीजन को सिर्फ जमीन देना ही काफी नहीं है उनको जमीन अवस्य दी जाए और इस काम को वह अपना मुख्य काम समझ कर करें लेकिन इसके साथ साथ उनकी सिक्षा की जिम्मेदारी भारत सरकार अपने हाथ में ले और पृतिक इ अलाके मैं तहसील के इस्तर पर एक स्कूल हरीजन वच्चों के पढ़ने के लिए बनाया जाए जब तक हरीजन में सिक्चा नहीं आएगी तब तक उसके आर्थिक ढांचे मैं सुधार नहीं आ सकता इन अलपाज के साथ मैं अपना वासर समाप्त करता हूं